दोस्तों मंदी में भी इस तरीके का पैसा बनाना है अगर, तो आपको ज्वाइन करना पड़ेगा हमारा टेलीग्राम चैनल। जितने भी लॉसेस हैं आपके रिकवर अगर आप करना चाहते हैं धीरे धीरे करके विद द लर्निंग, तो डिस्क्रिप्शन में आपको फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, जाके ज्वाइन करिएगा। और कल सबसे पहले बात करेंगे कल ऐसा क्या हो गया जो मार्केट में आज आपको पेन देखने को मिला। लास्ट थ्री वीडियो कल रात के ज़रूर देखिएगा। कल हम लोगों ने देखिएगा H D F C bank पे भी वीडियो बनाया था, इसके बाद देखिएगा मैंने गैप डाउन का वीडियो भी बनाया था, और मैंने आपको कई सारे तरीके के इवेंट बता दिए थे कि यहाँ पे रिलायंस में भी पेन आ सकता है विंडफॉल टैक्स को देखते हुए। तो इन सब चीज़ों के कारण, इन सब देखिएगा कारणों के कारण आज मार्केट में आपको पेन देखने को मिला। बट अब मैं आपको ये बताना चाहता हूं, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि यही इम्पैक्ट होता है जब खबरें इवेंट आपके साथ होती हैं with technical analysis, with support and resistance. देखिएगा ये सबसे बड़ी बात होती है कि आपको सारी जानकारी हो तब आप सेटअप पे बैठे हो, तब आपका पैसा बनेगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट बात होती है, वरना आप पूरे महीने की जो प्रॉफिट होती है वो भी आप लेके चले जाओगे एक ही दिन में। तो आज एक तरीके का एक्सपायरी था, एक तरह समझ लीजिए एक एक्सपायरी जैसा माहौल था। क्यों? क्योंकि आपको इतना बड़ा मोमेंटम मिल रहा है। तो न्यूज़ एक ये भी आई थी कल, आपको पता है डॉलर इंडेक्स मैंने कहा था अच्छा रिक्लेम कर रहा है, और डॉलर इंडेक्स अगर रिक्लेम करेगा अपने ऊपर के लेवल्स को तो क्या होगा, मार्केट नीचे जाएगा। तो आपको देखने को मिला यहाँ पे डॉलर ने रिक्लेम किया और मार्केट आज नीचे गया। बट यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट है, बाइंग अपॉर्चुनिटी भी बनेगी सपोर्ट पे, ये भी आपको जानना है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले मैं बात करूंगा डॉलर इंडेक्स से, क्योंकि डॉलर इंडेक्स अपने गेन्स, अपने मोमेंटम को होल्ड नहीं कर पा रहा है। जो 102.5 तक कल पहुंच गया था वो अब गिरना शुरू हो गया है। और आपको पता है कि डॉलर जैसे ही नीचे जाता है तो वो रिफ्लेक्ट करता है अदर एशियन करेंसी को, और तुरंत देखिएगा वो रिएक्शन देती हैं एप्रिसिएशन में। तो आप देखेंगे तो डॉलर इंडेक्स जो देखिएगा कल 102.4 के भी ऊपर आपको देखने को मिल रहा था, जिस कारण से आज आपको मार्केट में एक बढ़िया शार्प फॉल देखने को मिला, शार्प सेलिंग देखने को मिली। तो ऐसे में अगर आप देखेंगे तो अब ये यहाँ पे अभी तो नीचे की तरफ जा रहा है और 102 के भी नीचे आता है। अगर ये डॉलर इंडेक्स क्या करता है, 102 के नीचे भी आता है, तो ये सबसे अच्छी बात क्या होगी, ये सबसे अच्छी बात होगी हमारी करेंसी के लिए, जिसने आपको ये लेवल तोड़ दिया था। ये लेवल तोड़ने के कारण, इतना ज़्यादा गिरावट होने के कारण हमारी करेंसी में बैंक निफ्टी रुकने का नाम नहीं ले रहा। तो ये चीज़ क्यों थी? क्योंकि कल आपको करा गया था। अब यहाँ पे देखिएगा 82.620 पे आ, हमारी करेंसी के लिए भी एक बड़ा रेजिस्टेंस है, बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है। तो मुझे लगता है डॉलर 102 के नीचे जाएगा और यहां पे करेंसी फिर से देखेगा रिक्लेम करेगी 82.440 का लेवल। और जैसे ही रिक्लेम होगा कल, वैसे ही आपको मार्केट में एक शॉर्ट कवरिंग देखने को मिलेगी। कल एक शॉर्ट कवर होंगे आपको, क्योंकि यहां पे करेंसी में जो पेन आ रहा है वो एक्चुअल पेन है। करेंसी में जो पेन आ रहा है, मैंने आपसे कई बार ये डिस्कशन किया है कि करेंसी का पेन बहुत ही एक्चुअल पेन है। ये ज़्यादा समय तक करेंसी का 82 के ऊपर रहना it's not good for the market. तो आप देख सकते हैं करेंसी का पेन। और इसके बाद मैं आपको सेकंड बड़ी अपडेट देता हूं कि कल सेकंड देखिएगा क्या मैंने आपको बताया था कि यहां पे बॉन्ड मार्केट बहुत जंप कर गया था, तो पूरा बॉन्ड मार्केट रेड है। आप देख सकते हो यहाँ पे, चाहे यूएस का हो, चाहे यूके का हो, चाहे 10 ईयर हो, चाहे 2 ईयर हो, चाहे 30 ईयर हो, पूरा बॉन्ड मार्केट नीचे जा चुका है। देख रहे हैं आप, पूरा बॉन्ड मार्केट नीचे जा चुका है। एग्रेसिव जो ग्रोथ हुई थी उसमें भी देखिएगा थोड़ा ठहराव आया है, थोड़ा सा देखिएगा पेन कम हुआ है। और आपको पता है जितना पेन कम होगा उतना ही हाई चांसेस हैं, हाई प्रोबेबिलिटी कि मार्केट जंप करेगा। तो कल आपके लिए सबसे बड़ी बात है, तो कल अगर आप चेकआउट करोगे तो ये माना जा रहा था कि वेस्टर्न कंट्रीज में जो बॉन्ड मार्केट ऊपर है इसके कारण पेन आया था। दूसरा अगर आप देखेंगे तो यूएस सबसे बड़ा मुद्दा बना था कि 30 ईयर का बॉन्ड यील्ड भी देखिएगा 4 पे पहुंच चुका है, 10 ईयर का भी 4 पे पहुंच चुका है और 2 ईयर का तो ऑलरेडी 4.8 पे देखने को मिल रहा है। तो वहां से रिलैक्सेशन मुझे लगता है बॉन्ड मार्केट में आज आएगा, जो कल पहले सेशन में एक शॉर्ट कवरिंग क्रिएट कर सकता है। और आपको आज रात डॉलर इंडेक्स को ट्रैक करते रहना है। क्या करते रहना है? डॉलर इंडेक्स को ट्रैक करते रहना है ताकि आप कल के लिए काफ़ी श्योर हो सको। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। Thank you so much.